वाहे गुरू साहिब जीओ किरपा करो दीन के दाते मेरा गुण अवगान ना बिचारो कोई माटी का क्या तो पैस्वामी मानस की गत एही मूख उचरे सास्तर खट पिंग गिरन चड़ जाई अंद लखे बदरो सुने जाओ काल कृपा कराई कहा बुद्ध प्रब तुछ हमारी बर न सकै मेहमा जो तिहारी हम न सकत कर सिफत तुमारी आप ले हु तुम कथा सुदारी बेसुमार अथाह अगानत अतोले जाओ बुला वुहूत्यों नानक दास बूले जाओ बुला वुहूत्यों नानक दास बूले सतना वाहि गुरू साहिब जीओ सलोक महला तिजाओ वाहू वाहू बानी न्रंकार है तिस जेवड अवर नकोई वाहू वाहू अगम अथाहू है वाहू वाहू सच्चा सोई वाहू वाहू बानी न्रंकार है तिस जेवड अवर नकोई वाहू वाहू अगम अथाहू है वाहू वाहू सच्चा सोई वाहू वाहू वीपर वाहू है वाहू वाहू करे सोई वाहू वाहू अगम वाहू वाहू अंृत नाम है गुर्मुख पावै कोई वाहू वाहू कर्मी पाईये आप दया कर दे नानक वाहू वाहू गुर्मुख पाईये अन दिन नाम लए महला तिज्या बिन सत्गुर से वे सांत न आवई दूजी ना ही जाए जे बह तेरा लोची है विन कर मैं ना पाया जाए जिनना अंतर लोब विकार है दूज्य पाई खुआए जमन मर्ण न चुककई हो मैं विच दुख पाई जिनना सत्गुर स्योचित लाया सुख ले कोई ना ही तिन जम की तलब ना हुवाई ना वे दुख सहाहे नानक गुर्मक उपरी सच्चे सब्द समाहे पोड़ी ताड़ी तिसनू अखिये जी खस मैं तरे पियार दार खड़ा सीवा करी गुर्सब्दी विचार ताड़ी दार कार पाई सी साच रखे उरतार ताड़ी का महल अगला हर के नाई पियार ताड़ी की सिवा चाकरी हर जप हर निस्तार वाह गुर्जी का खलसा ताड़ी का महल अगला हर के नाई पियार ताड़ी की सिवा चाकरी हर जप हर निस्तार वाह गुर्जी का खलसा वाह गुर्जी की फते चवर शतर तक्त दे मालक वाली दोजहान तानतान साहिब स्री गुरू गरंद साहिब जी महराज तिना दे पावन हजूरी दे अंदर बिराजमान गुरू रूप सारसंगत जीए अमरत वेले दा दिवान सजिया है पांज बाणियां दा नितनें सुक्मनी सहब जी अमरत मई बाणिंदा पाठ वाह गुरू नाम मंतर सिम्रन उस्तों परंत आसा की वार दे इलाही बानी दा किरतन आप जीने गुरू सवारियां दे पासों स्रवन कीता है हून चल रही गुर्भानी दे लड़ी वार कथा विचारता समा हुया है जो पावन शब्द आप जीने स्रवन कीता है इहे तन तन साहिब स्रीगुरु अमर्दास जी महराज उन्ना द्वारा उचारन गूजरी की वारदी अठारा नंबर पौड़ी है और उस दे नाल लगदे दो स्लोक वी तीसरे गुरु देवजी द्वारा ही उचारन हन। इन्ना स्लोकान देवेच जो पिछले कुछ दिनातों विचार चल रही है सत्गुरु महराज स्लोकान देवेच जादा तर वाहु वाहु मंतर दा शब्द दा जिकर कर देने और महराज किर्पा कर देने वाही गुरु की है वाही गुरु जपन दे नाल की हुंदा उदा की है उड़े गुण की ने पू किस्तरान दा है पिछले कोज दिना तो इस्तरान दे विचार सत्गुरु बक्षिश कर रहे ने कल दे विचार आपने स्रवन कीते सी वाहू वाहू करहे सेजन सोहने उध्यों मनुख सोने ने जेड़े वाहिगुरु मंतर दा उचारन करते ने उना दा तान सुन्दर है उना दा मन सुन्दर है उतान मन करके सुन्दर ने ये सारी विचार नो कल विस्तार नाला आपने स्रवन कीता से फिर सत्गुरु महराज अजदेश शब्द देविच वाहि गुरू दियां उससे तरानियां होर बढ़ियां दाजिकर कर देविच और पहली पंग्ती देविच महराज महरामत कर देविच वाहू वाहू बाणी निरंकार है ए जो वाहू वाहू बाणी है बाणी दा मतलब है बोल जो असी बोली दा है उ साटी बाणी साटे बोल जो गुरू ने बोल लिया गुरू दी बाणी आपा शब्द वर्त दिया गुर्बाणी तो गुर्बाणी दा मतलब हुंदा है गुरू दे बोल ओ मुबारक बोल जेडे गुरु दे पावन मुख दे विच्चो निकलेने जेडे विस रूप दे मुख दे विच्चो निकलेने उसे गुरु दी बानी ए गुरु नानक दे महराजी दी बानी गुरु अंगर दे महराजी दी बानी गुरु तेक बहादर महराजी दी बानी तो तो जिनना दे मुख दे विचो निकली उनना दे बोल उनना दे बाणी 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 दा मतलब बोल ए जो वाहिगुरु वाहिगुरु बोल है ए जो शबद है बाणी है सत्गुरु कहन दे ने ए निरंकार है निरंकार परमादमा दा नाम है ए दे कई अर्थां दे विच लिय पहले पंक्ति ये कई अर्थां देविच, पहला ते ए वाहे गुरु मंतर परमातमा दा रूप, ओ खोद हेन रंकार, वाहे गुरु शब्द हेन रंकार, वाहे गुरु ते परमातमा देविच अंतरा नहीं, दोनों इक कोज ऐसे, गुरु दाज बक्षिया होया ए मंतर वाहे गुरू एदे वेच ते पर मातमा दे वेच कोई अंतरा नहीं आम तौर ते जो डॉक्टर लोग दवाई देन देने किसे नो कोई रोग होवे कोई बिमारी होवे डॉक्टर दे कोल जान्दा आए दवाई लेण देलाई डॉक्टर अकों दवाई देन दा पर दुनिया दे वे दवाई वक्री है डॉक्टर वक्रा है तिन्ने चीज़ां वक्रियाने जिन्ने दवाई लेने ये जो मरीज है दुखी है वो वक्रा दवाई हो रहा है और डॉक्टर कुछ हो रहा है तिन्ने वक्रों वक्रेने तिन्नारा एक दुझे देनाल कोई बहुता गहरा रिष्टा नह पर तर्मदी दुनिया दे विच पहला चाहे ए वखरापन दिखाई देंदा ओवे गुरु होर सिख होर गुरमानी होर परमातमा हो इसतरा देनाल शुरू देविच हो सकदाई मनोख नुद दिखाई देवे पर गुर्मत ऐसा ब्यान कर दिये सद्गुरु महराज जी ऐसी सिखे आए जो एस रस्ते ते चल दाए जो गुरु दे दसे मार्ग ते चल दाए फिर समें दे नाल गुरु किर्पा दे सद्गा गुरु दे विच गुरू दे दसे मार्ग दे चलन वाले उस सिख दे विच और परमात्मा दे विच कोई अंत्रा नहीं रह जांगा समा इस्तरा दा आजांगा सिख दे विच गुरू दे विच दे परमात्मा दे विच कोई अंत्रा नहीं कलगी तर पिता महराज खुद ब्यान कर दे हैं पेड तासदा मतलब इते खाल से देले शब्द वर्तिया सिख देले ओ सिख जो मेरे दसे हुए उपदेश ते कलगी तर पिता केंदे ने चल दाए जो मेरी गल नो मन दाए ओ दे विच मेरे विच और परमात्मा दे विच कोई अंतरा नहीं पहला ते परमात्मा ते है गुरू दा शब्द गुरू दा शब्द और परमात्मा दे विच कोई अंतरा नहीं एक अलते वार वार सत्गुरू ब्यान कर देना फिर ओस सिख दे विच भी अंतरा नहीं रह जानदा जो गुरू दे शब्द दुवारा परमात्मा तक पहुंच दा तिना दे विच बर्फ दे टेले नू पानी दे विच रखिये ते थोड़े समें दे विच पहचानना ओखा हो जानदाए बर्फ केड़ी सी ते पानी केड़ा से बर्फ दी डली जदों बाहर है वक्री दिखाई दिन दी पर समें दे नाल पानी दे विच रख दिता जाये ते समें दे नाल ओ पानी दे विच्छी स्मा जंग और कलगी तर पिता महराज इसे नूँ सिख मन दे ने। अनांदपूर सहब दी ए गाथा आए कलगी तर पिता महराज उन्ना दे पावन जीवन दे विच्छी। सत्कुरां दे कोलों किसे ने पुछिया है माराज पुराने समयां दे विच कोज इस तरह दे लोक होए ने उन्ना ने तर्मदियां फिर शिरेणियां बंडियां ने ए हिंदू है मुसलमान है किसमा ने जोगियां दे विच भी अपनी अपनी है किसमा ने तो इस तरह दे नाल वक्रे वक्रे उन्हा ने आपने मारगानों बंडे आए वैसे जोग मत एक है पर उन्हा दे अकों बारां पंथ ने जोग मत नो ओ बारां पंथां दे विच बंडे ने फिर सन्यासी ने ओ दस पंथां दे विच बंडे ने दस नाम सन्यासिया पाई गुर्दास उन्हा ने दस देविच वंडिया हिंदू आपने आपने चार उपां देविच मढदें देने चार वर्नने उनना है माराज क्या सिखी देविच विस्तरानी वंड है किसे ने पुछिया सत्गुरां देखो क्या माराज सिखी दे विच विस्तरानी वंड है कलगी तर पिता माराज कहन देने नहीं सिखी दे विच इस्तरानी कोई वंड नहीं पर जे कर फिर भी तुसें पुष्डे हो गुरू दे कार दे विच तिन तराने सिख हो सकते वैसे सिखी दे विच वंड कोई नहीं पर फिर वी बाहरी तौरते सिख दे अदारते सिखी तेन रूपा दे विच वंडी जा सकती कलगी तर पिता महराज उन्ना दा पावने थिहास सिख पुछ दा एक इस्तरा दे नाल महराज ओस सिख दे ताई समझाउन दा तरीका सत्गुरु कैंदे ने एक पाणी दा बरतन लेकिया सिखने ले आंदा महराज कैंदे ने कुछ मिट्टी दे डले सुके कुछ पत्थर और कुछ पतासे लेकिया सिखने ले आंदे महराज ने दो पत्थर दो मिट्टी दे डले और दो पतासे उस पानी दे बरतन दे विच पाण दी आग्या कीते सत्गुरु महराजी दी आग्या दी पालना होई फिर महराजी ने हुकम कीता इना नुपावए दे विच फिर बरतन दे विच पानी दे विच पाद दे जान सिख ने दो पता से दो मिट्टी दिया डलिया और दो पत्थर ओस पानी दे बरतन दे विच रख दे गल्ला बाता सत्गुरू माराज सिख दे नाल कर दे रहे जदों 10-15 मिट दा समां बतीत होया माराज कहन दे निये विच्चों दोना पथरा नो कड, जेडे तों पाये से सिख ने हथ पाया पानी दे बरतन दे विच ऊ दोनों पथर बाहर कड दिते सद्गुरु केंदे ने हुन ओ मिटी दियां डलियां वे कट जेडियां पानी दे विच तेरे कोलों पवाईयां से सिख ने पानी दे विच दुबारा हथ पाया मिटी दियां डलियां कटन लगा आया ओ अगे नालों काफी शोटियां हो चुकियां सन गिलियां जहियां हो गए यां मिट्टी पानी विच पै की चिकड़ वर की हो जान दे सिख ने ओवी दो डलियां अजे हैगियां सन गिलियां हो गए यां मिट्टी दर करके पानी दे करके पर सिख ने दोनों डलियां बाहर कर देती हैं चिकड दे नालो दे हाथ भी जवें गिल्ले हो जान दे मिटी करके उन्हें हाथ साफ कीते सत्गुरु कैंदे ने एदे विच आपां दो पतासे भी पाये से कैंदा है हां माराज पतासे भी पाये से ओ भी कड़ सिक ने हाथ पाया उस पानी दे विच पता से नहीं सन सिक केंदा है माराज पता से ते नहीं ने सत्गुरु केंदे ने पाय ते हैगे से जदों बाकी दिया चीजा निकलाईया ने उभी कड सिक केंदा है नहीं माराज पता से विच नहीं ने वो ते ख ंड दे बने हो इसान पाणी दे विचँ ख्रंड खुर जान दिये तो पता से ते खुर गई सद्गुरु कैन दे ने खुर कितां गए बाहर कट सिख कैन दा नई महाराज निकल ली ने सक दे मैं जतनवी करां दे किमे कटना पाणी दे विचंद कुरे ता से अनु किमें कटिया जा सकता। सत्गुरु केंदे ने ए तेरी स्वाल दा जवाब। माराज समझ दे विच नहीं आया एक इस्तरा दा जवाब। जे इतनी अकली हुंदी ते फिर स्वाली क्यों करदा। तु किर्पा करो, खोल के दस्व एक की तु हडी रम जा। सत्गुरु केंदे ने तों कुछिया सी सिख्षी दे विच किस्मा हुंदियाने। प्रथमते सिख्षी दे विच कोई किस्म नहीं हुंदिया। पर फिर भी जे कर्थम पुष्डाएं ते तिन तराणिया एही किस्मानें, जेडे संगत दे विच संगत आउंदिये गुरु दे दिदार ते ओ तिन तराणिये लोग हो सकते ने। कुज ते इस तराण दे जेडे पत्थर वर गेने। संगत दे विच याउंदे वी ने जे में पत्थर पाणी दे विच पाई सी जिस्तराण दे पाई उससे तराण दे निकल ले। गुरु दे दर ते आया, जिस्तराण दा आया सी उससे तराण दे रिया। ये दे विच कोई बहुता असर नहीं होया। बस बाहरी तोर ते जे में पत्थर थोड़े जे गिल्डे होए ने इस तरह दे नाल होना ते थोड़ा जे गुरू दा असर बाहरों बाहरों हुंदा है इतना कहले ये गुरू दा लिबास होना दे कोल हुंदा है कन्ना दे विच थोड़े जे बोल पैजान दे ने गुरू दे नवर के हो सकते ने, जेडे हैगे ते बड़े सकत सन, बड़े करड़े सुबा दे सन, पर गुरू दी संगत दे नाल, गुरू दी रहमत दे नाल, उन्ना ते असर होया है, ओ खुरते जा रहे हैं, अजे पूरी तरान दे नाल खुरे नहीं, अजे उन्ना दा हंकार, उन्ना दा मन पूरी तरां दे नाल ते नहीं मिटिया पर समें दे नाल मिट जन्दा उन्हानु साधना करने पैंदी लंबे साधना चल दी पर कुझ ते इस्तरां देने पतासियां वरके ने पाणी दे विच पैंदियां खुर जन्दे कुझ संगत दे विच इस्तरां देने खाल से मैं हो करो निवास जेडे मिटी दी डली वरके ने ओवी खुर जानगी समें दे नाल समा लगेगा जे में कुछ बिमारियां ऐसियां ने एक दवाई दे नाली ठीक ने कुछ दे लई थोड़ी लंबी दवाई चल दी कुछ ला इलाज भी हो जान दियाने पत्थर वरके हुं देने पानी दे विच रखिये सुक दे रहें देने सुकी रह जान दे तो इस तरह दे मनुक नु सत्गुरु माराज सिक मन देने जो पतासे वरका हो गया डली वरका अजे सिक होन दी साधना कर रहा है अजे सिक होया नए अजे उ अपने आपनो सिक अखवा रहा है अजे गुरु ने सिक नए आके पूरी गल उस दिन बन दिये जिस दिन गुरु आके पर जो गुर मंतर दी साधना करदा है गुरु दे शब्द दा अब्यास करदा है पाव पानी दे विच है जिनने अपने आपनों पानी दे विच पादिता जेडी डली मिट्टी दी पानी दे विच पादिती है समें दे नाल खोरी जाएगी कोई मिट्टी दी डली इतनी सक्त नहीं हो सकती ओ पानी दे विच ना खोरे और कोई हिर्दा इतना करड़ा नहीं हो सकता जेला गुरू दे शब्ड दा अभियास करे ते उ साफ न हो है इस तरह दा कोई मन नहीं फिर दे गुरु दा शब्ड शुटा हो गया मन वड़ा हो गया जेकर नहीं हो सकता पर गुरु दे शब्ड दी एंट वह शक्ति है उ हर किसे दे मन नो निर्मल कर दे और जिस दिन पतासे दितरां खुर जानदा है फिर गुरू कहनदा है वाक्या ये मेरा इसे ये मेरा इरूप है तो कलगी तर्माराज किर्पा कर देने पर मात्मा दे वेच ते गुरू दे वेच अंतरा नहीं है पर ओस सिख दे विच ते गुरू परमात्मा दे विच भी कोई अंतरा नहीं रह जानदा जो गुरू दे दसे उपदेश ते चल देया हूँ या पता से दितरा खुर गया तो पहली गलते इस पावन इलाही बोला दे विच ए वाहो वाहो बानी नरंग कार है वाहे गुरू शबद और परमात्मा इकोई ने जो इन्ना दे नाल जुड़दा है ओवी इन्ना दे वरगाई हो जन्दा परमात्मा दे वरगाई हो जन्दा पगत दे विच ते परमात्मा दे विच कोई अंतरा नहीं और जिन्ना ने इस्तरां दी साधना कीती उन्ना ने ऐलानियां कह दिता है नामे ना रायन ना ही पेद पक्त नाम देव कहन देने हुण परमात्मा देविज दे नाम देव देविज कोई अंत्रा ने नाम देव दे दर्शन परमात्मा दे दर्शन ने पर मातमा दे दर्शिन पगत नाम देवजी दे दर्शिन दुनों एक कोई जैसे ने दुना दे विच कोई अंत्रा ने इस्तरा दे कुछ स्रीर दुनिया दे हुन देने जिना नु देख के क्या जा सकदा आए ये ते पर मातमा दे रूप गुरू ते परमात्मा दा रूप है यहाई पर कुझ इस्तरा दे संत वे कुझ इस्तरा दे पगत वे फिर कलगी तर पिता महराज उन्ना दे जीवन दी एक होर कटना दा साप जी दे समने रखे और अंग जेब उस सत्गरू महराज जी दे वरुद उन्नों जदों पता चलदा आए पहाड़ी राजियाने चुगली कीती उस सत्गरू महराज जी दे वरुद दिल्ली तों फाज पेज़ दाए कुछ फाज ते बादरे विच जेड़ी दस लाख दी आई ओ बादरी पहलना वे दो तिन वार फाज आई से ओस पेजी होई फाज दे विच जेड़ा जरनेल है ओदानाए सैद खाँ सैद खाँ ओ मनोख है जिस दी पैन पीर बुद्दू शाजी दे नाल व्याही होई फाज ले के कलगी तर पिता महराज इनु दृफ्तार करन दे ले आया चल देया होया रस्ते दे विच्चों लंग रिया से पैन दा पिंड दिखाई दित्ता सोच दा आई चलो इके रस्ते दे विच दो चीजां हो रहिया ने अपना काम में होवेगा ते पैन नु में जंदिया मिल चली तो पैन न सीरा नु मिलन दे ले गया पैन दे नाल गल बात कीती पैन ने पुछिया वीर इतनी लाहू लक्षर इतनी फाज किदर लेके जा रहिया है सैद खां केंदा है मैं सिखां दे गुरू नू गुरू गोबिन सिंग जे उन्हा ने बड़े उपदर कीते ने बारशा ने पेजे आई उन्हा नू गृफ्तार करना है पकड़ के लेके जाना है पैन नसीरा कलगी तर पिता महराजी दे बारे जान दे से फिर बुद्दु शाज युना दे चरना दे सेवादार सन पंगानी दे जंग दे विच गुरू सेवा कर दे रह पुत्वी शहीद होई नसीरा ने बहुत समझाया पर आसे बहुत समझाया सैद खा मन्या ने फिर नसीरा केंदी ये वीर चलो तेरी मर्जी तू नहीं मन दा पर मेरी एक बेनती है तू इतना जरूर त्यान दे विच रखी तू गुरू नू गृफ्तार करन दे लई जा रहा पर जे हो सके ते एक ये वार गुरू दे चरना नो जरूर पकड़ के देखी तू गुरू दे चरना नो एक वार जरूर पकड़ू ओ सत्गु महराजी दे बारे जान दे से गुरू द्वढ़ियाई नूमें जान दे से नसीराने बड़े परुसे देनाई भुण उबंदगी वाली आत्मा सीते बंदगी वाली रूदा एही फैदा हुंदा जेड़ा संता दी संगत जां पकता दी संगत दा गुर्भाणी देविच तारमिक दुनिया देविच गलबात है वडियाई है, उदा एक कारण एही है, गुर्मुक दे कोल जुक्ती हुन्दी, गुरु दे कोल, पक्त दे कोल त्रीका हुन्दा जुक्ती हुन्दी, जे में बच्चा दवाई ना खावे ते मां फिर मिठी चीज नाल देंदी किसे मिठी आई दे विच पाकी दवाई देंदी तो जे में उतना दवाई कोड़ी ये बच्चा खंदा ने पर हुण इन्हें उतना खाणी नए ते खादे बगएर सरना वे नए तो मां तरीका वर्त दे पगत वी संत वी इस्तरा दे नाल तरीका वर्त दे ले तो नसीरा ने फिर तरीका वर्त या कैन लगी वेर दो चीज जाने एक ते गुरू दे जान तो पकड़न तो पहलना एक वरी अरदास जरूर करी ओ अंदर दिया जानन वाले ने ए चीज़ दा त्यान रखें गुरू अंतर जामें ते दूसरा जे हो सके दे एक वरियोना दे चरना नू जरूर पकड़ें चरना दे हाथ जरूर लाइं नसीरा दे गल नू उने त्यान दे नाल गौल लेया दे नई पर सुन लेया फिर चल पया अगे अपनी फौज लेके अनांदपुर साहिब दे बाहर वार उन्हें अपना डेरा लाया आए सत्गुरू महराज इन्हों में पता चलिया स्वेरे जंग होनी है मैदाने जंग दी तियारी कीती दोना पासियां तो सत्गुराने में फौज तियार कीती फौज चड़के आईये दिली तो सैद खाने में अपनी पूरी तियारी रखिये और स्वेरे गुरू नू पकड़ना एक गुरू दे बड़ी गालबात सुनिये तो स्वेरे पकड़ना उदे वटे पाग जागे ने रात दा समा वियोंत बंदियां बना रहा से वियोंत बंदियां बना दियां हुयां जंग दियां जोद दियां तकरीबन अदी तो वद रात बतीत हो गए अमरत वेला नेड़े आउन लगा मन ने अंदरों एक वाज दिती मना पैन ने बड़ा कुछ आखिया से गुरू दे बारे ते होर भी सुनिया फिर पैन ने एवी आखिया सी के गुरू अंतर जामी तेहुन किसे नो आखिया जाए फलाना अंतर जामी ये मनुख मन दाने सैद खावी मन दाने फिर भी कहनदा आए जे वाक्याई गुरू अंतर जामी है जे पैन दी कही हुई गाल दे विच रता जितनी मी सचाई है फिर अरदास करदा आए ऐ गुरू गोबिन सिंग जी जे तुसी वाक्याई अंतर जामी हो मैं सुनिया ते है तुहाटे विच ते परमात्मा खुदा दे विच अंतरा नए पर जे एडे विच कोई सचाई है फिर एक बार जंग तों पहला मैंनों दिदार दे मैं जंग तों पहला जे हो सके ते एस वेले राती तुहाटे दर्शिन करने चौना अरदास निकली हिर्दे दे विच ते हिर्दे दे निकली होई अरदास इतनी गहरी चली जान दिए एक उड़दूदा शायर ते कहनदा सत्ता असमाना तों उपर जान दिए कोई पंची इतना उच्चा नहीं उड़ सकता जितनी उच्ची अरदास जान दिए हvala के अरदास नो कोई खंब नहीं लगगे हुंदे पर ये शायर कहनदाई अरदास इतनी उच्ची जान दिये कोई पंची भी इतना उच्चा नहीं जा सकता दिल से जो बात निकलती है असर रखती है पर नहीं ताक्ते प्रवाज मगर रखती है केंदाई पारते नहीं लगे हुंदे अरदास नो पर एडे विच ताक्त बड़ी उच्छी जान दे तो सैद खांदे हिर्दे डे विचों गहरे तलतों अरदास निकले कलगी तर पिता महराजी डे चर्ना डे विच परवान हो सत्गुरु महराजी ने नीले कोड़े ते पाई काठी थे सत्गुरु चल पर सिक केंदे ने महराज किदर एस विले हनेराज बाहर फौजडा पैर आए दुश्मन आए होई ने खत्रेतों खाली ने इस तरह दे नाल जान सत्गुरु कैंदे ने जाना जरूरी किसे ने पुकार या अरदास की ती माराज चल पे नाल कोई सिख नहीं कोडे ते चल के आए सैद खां अपने तंबू दे बाहर टहल दा प्यासी फिर रियासी दूरों देखिया कोई कोडे दी पैरां दी आवाज सुनाई दिती सैद कां बड़ा साबदान होया तलवार म्यान दे विच्चों बाहर कड़न लगा इतने नू दिखाई दिता सीस दी उपर सुन्दर कलगी चमक दी पैए मन दे विच सोच दाए मैं सुनिया सी गुरु गोबिन सिंग भी कलगी लौँ देने कितरे यो ही तेने फिर इतने समय नू देख दियां देख दियां दे नाल कोड़ा दिखाई दिता सत्गुरु महराज जी थोड़ा थोड़ा चेरा दिखाई दियन लगा पहला कदे देखेया थे नहीं अज तक पहली बार गुरु दे समने खड़ा कलगी तर पिता महराज आके समने खड़े सैद खाने बड़े ते आन दे नाल सत्गुरां दे दिदार की बड़े ते आन दे नाल चेरे दे वल देखिया उन्हों इस्तरा दे नाल पे लिखा प्याए सैद खान केंदा अद्धी रात नू सूरज अजे ते रात बहुत रहिंदी ये अद्धी रात नू सूरज एस्वेले भी चड़ सकता उन्हों इस्तरा दे नाल लगा जे में सूरज चड़िया हो गुरू दे दिदार इस्तरा देने गुरू दा दर्शन ऐसा है जे में सूरज नेरे नू दूर करदा रोशनी करदा गुरू दे दर्शन ऐसे ने जेड़े हिर्दे नू चानन दे दे जेड़े हिर्दे दे विच रोशनी करदे बस कलगी तर पिता माराज उन्हाने मुखतों कोई बचन नहीं की ता सैद खान दे वाल निगाप पर के देखी आए और ऐसा देखी आए के नान का नदर नदर निहाल वाले गाल सैद खान दे कपाट खुल गए उदे वड़े पाग जागे सैद खान बस उसे वेले उन होर ते कुछ नहीं सुझा उने सत्गुरु महराजी दे चर्ना ते नमसकार की ते चर्ना नू पकड़े हम कोट के चर्ना नू पकड़ दा कोडे ते सत्गुरु महराज असवार ने बस जेडे अंदर दे कोई दर्वाजे रह दे वी सान दर्शना दे बाद चरना ते सिर रखन दे नाल ओवी खुल गया फिर उनु पैन न सीरां दे गल वी चेटे दे विचे आई वीर जे कर गुरुनु पकड़न चले आई त्यान रखी एक वार गुरु दे चरना नु जरूर पकड़ी फिर तनवाद भी करदा ये पैन दा एक पैन तेरा बहुत बहुत तनवाद तु मैंनु इस्तरां दे नसीहत दिती मेरा ते जीवन बदलिया तु बड़े वार हिर्दे दे विच्चों तनवाद भी करदा ये पैन दा जदों कोई गुरु जदों कोई इस्तरां दे नाल पांच दा जदों किसेनों इस्तरानी सफलता मिल दिये हिर्दे दे विच्छों तनवाद निकलना सुबावक जईकाल बड़े सुबावक जईकाल वार वार गुर्बानी दे विच्छ गुरुनों तन तन आखियाए गुरुदी मातानों पितानों तन तन आखियाए उदा कारण एही है जदों गुरू दी किर्पा नाल कोई परमात्मा तक पहुंच दाए फिर गुरू दा भी तनवाद गुरू दी माता दा भी तनवाद गुरू दे पिता दा भी तनवाद तो पैन दे प्रती बडे तनवाद दे नाल सतकार दे नाल परिया वार वार सत्गुरां दे चरना ते नमस्कार करदा फिर ओ इस्तरां दे नाल कई गल्ला बातना में सैद खाने कीतिया जो गुरू नों गृफतार करन दे लई पकडन दे लई आया सी ओ आज गुरू दे चरन पकड़ के बैठा इस्तरां दे नाल भी हो सकदा इस तरह दा भी कोई हो सकता तो गुरू दे विच और परमात्मा दे विच अंतरा नहीं इस तरह दिया कुछ रूहा ने कुछ इस तरह दे सरीर ने जिना दे विच्चों खुदा दे दिदार हुन दे चरना ते नमसकार करन तुम बार सैद खां केंदा आए मैं सरीर दे दर्शन कर रहां किसे मनुख दे जां खुदा दे एक खुदा आया है के कोई मनुख आया है मैंनो ते फैंसला करना ओकाई सैद खां दे मान दी विचार जो इतिहास काराने लिखी तुम फिर सैद खां खुदी सोचदाए नहीं मना तुम मनुख दे आज तक बहुत देखे जरनैल है तुम बड़े सूर बीर बड़े बढ़े बहादर देखे ने एक कोई मनुख नहीं हो सकदा मनुख दे आज तक बहुत देखे ने ए फिर कोई खुदाई सरीर तार के आया आये ए खुदादाई सरीर है खुदादाई तान है उसे ने तेनों दिदार दे तेने ए कोई मनुख नहीं हो सकता तो इस्तरा दे कुछ सरीर ने जिना दे विच्चों पर मातमा दी चलक पएंदी जिना दे विच्चों पर मातमा परगट दिखाई देंदा पर इस्तरा दे कुछ सरीर हुंदे ने जिना दे विच्चों शेतान दे दर्शन हो जिनना दे विच्छों शेतान दी चलक पवे तो इस्तरा दे वी कुछ सरीर ने जिनना दे विच्छों कह सक देया एते बिल्कुली शेतान है बिल्कुली परेत इस्तरा दे वी कुछ सरीर हुंदे ने किसे पूत परेत नो देखने दी लोड ने उन्हादे दर्शन उन्हादा देखनाई बस पूताँ वर गई हुन्दा पर कुछ इस्तरादियां आत्मामावी ने गुणादे नाल परियां हुई या नाम बाणी दे नाल उन्हादे दर्शनादे वेची सब कुछ हुन्दा फिर इलाही बानी दे बोले थे पूरे उत्तर देने साद के संग नहीं कछ काल दर्सन पेट तो होत निहाल बस दर्शन बहुत ने सो कहो टल गुर से भी ए एहनिस सहज सुबाई दर्सन पर से ए गुरू कै जनम मरन दुख जाए गुरू देते दिदारी इस तरह देने पक्त दे संत देते दर्शनी इस तरह देने और इनना दर्शना दी बड़ी बड़े आई है बड़ी में इस तरह दी सुबा कीती गई है गुरू दे दर्शना दी संता दे पक्ता दे दिदार दी और इतना ही नहीं सेखते जेड़ी अरदास करता है उदे विच्वी ए बोल एड ने ऐ गुरूर तूं किर्पा कर उनना गुर्षिक प्यारियां दा मिलाप बख्ष जिनना मिलियां तेरा नाम चेते दे विच्वी तो कोज इस्तरा निया रूहा ने जिनना देखन दे नाल दर्षन करन दे नाल परमात्मा जाद आउंदा जे में किसे तनाड नो देखिये तनवाले नो देखिये ते मन दे विच्वी विचार हुन दिये मेरे कोल भी पैसे हो मैं में कमाई करने किसे उच्ची कोठी नो देख के किसे वड़ी कार गड़ी नो देख के मन सोच दाए मेरे कोल भी इस्तरा दे हो मैं में इस्तरा दे नाल बढ़ना तो किसे संत नो पगत नो देख के कुछ इस्तरान या रूहाने संत पगत ऐसे ने जिना नू देख के मन देविच ख्याल हुंदा जीवन होवे ते इस्तरान दा तो पगत नाम देव जी कह रहे है ने नाम में नारायन नाहीं पेद नाम देव देविच और नारायन देविच हुण कोई अंतरा ने दुनों एको जैसे तो फिर पगत कबीर जी महराज ओवी इस दाजिकर कर देनå पगत कबीर कहने ने राम कबीरा एक पए है, कोई न सकय पिशानने हूँण राम कबीर हो गिया है ते कबीर राम हो गिया दुना दे विच कोई अंत्रा ने राम दे दर्शन करने ने पगत कबीर केंदे ने मेरे कर लो बस एक कोई जैसा ने बाहरी ताउर दे ए इस तरह दे नाल लगेगा जे में हंकार होगे पर ए बिलकुल हंकार नहीं हंकारी मनुख भी अपने आपनों परमात्मा सिद कर सकता है पर जदों कोई परमात्मा दे विच लीन हंदा है उदों ओवी इस तरह दे बोल केंदा ए दे विच बस अंतरा इतना हंदा है एक परमात्मा होया नहीं पर अपने आपनों परमात्मा कह रहा है एक परमातमा हो गया है ते हुने ओडे अंद्रों परमातमा कह रहा है कि ए मेरा रूप एक दे विच्चों परमातमा बोलदा है एक अपने विच्चों खुद बोलदा है बस इतना फर्क होंदा है पखंडी कह, दे हिर्दे दे विच्चों अरदास नहीं निकल दिये पखंडी दा हिर्दा नहीं बोलदा ओडे अंद्रों हंकार बोलदा हो उभी केंदा है मैं रब दा रूप पर पगत दे हिर्दे दे विच्चों अरदास भी निकल दिये पूरी हुन दिये और ओदे हिर्दे दे विच्चों परमात्मा बोल दा एदे वेच हुन परमात्मा दा वस्ता है पगत कबीर जी माराज कहन देने मेरे अंदर परमात्मा वस्ता है परमात्मा दे जिस किसे ने दिदार करने हुन कबीर दे कर लें एको जैसे ने फिर किसे ने पुछी आए पगत कबीर जी तुहानू ए अवस्ता किस्तरा दे नाल मिली तुसीं परमात्मा दारूप हो गयो तुसीं खुद कह रहे हो तुहट दे विच ते परमात्मा दे विच अंत्रा नहीं पर एक केमे होया ए दुनो एक मेक किस्तरा दे नाल होय बर्फदी डली नू पानी दे विच रखिये ते पानी हो जान दिये पर मनुख पर मातमा दे विच एक में किस्तरा दे नाल होगे एके में हो सकदा है पगत कबीर जी महराज फिर तरीका दस देने ते तरीका ओही है जेडा गुरुनानक दे महराज जी ने दस दिया इन्हों केंदेने सव स्यानिया इको मात मूरखा आपो अपनी सव स्यानिय में कटे होंदे उना दिसला हो जान दे मूरख दे अपनी अपनी अकल हुंदी तो जो तरीका गुरुनानक दे महराज दस देने ओही पगत कबीर ने आप उस तरीके ने स्रवन करो आम इस लोक पढ़िया जन्दा सुनिया जन्दा पगत कबीर केंदे ने इदा तरीका बस एही है कि कबीर तू तू करता तू हुआ मैं तू तू दा जब कीता है पाव परमातमा दा नाम जपिया बस ओदा नाम लेंदें लेंदें मैं ओदे वरगाई हो गया ओदा नाम इतनी तागत रखता है इतनी ओदे विच शक्ती है जिड़ा ओदे नाम दे नाल जड़ता है ओदे वरगाई हो जन्दा फिर ओदे विच ते नामेंदे विच अंत्रा नहीं रह जन्दा कबीर तू तू करता तू हुआ मुझ मैं रहा ना हूँ हुन हुन नहीं रह गया, जब आपा परका मिट गया, जत देखो तत तू, हुन अपना ते प्राया मिट गया, हुन ए मेरा नहीं है, इस तरहां दा कोई पड़ दा हिर्दे ले विच नहीं, हुन ते जड़े पासे निगा मार के देखे देए, तो नहीं दिखाई देंदा, और दूसरे पासे निगा मार के देखे आए, तो नहीं दिखाई देंदा, पर कमाल दी गाल आपने विच भी निगा मार के देखे देखे देए, तो नहीं दिखाई देंदा, हुन सारे पासे त रब दिखाई देन दार पर आपने हथां पैरां दे वालवी बगत कबीर केंदेने मैं देखां दे परमातमा दे दे दार मैं दे अपने चेरा देख लेमा दे परमातमा दे दर्शन हुंदे बगत कबीर जी महराज तो सत्गुरु महराजी ने शिक नो इस्तरा दा बनाया है जेडे सिक दे दर्शन करंदे नाली परमात्मा दे दर्शन हुंदे हूं जिन्नों देख के गुरु चेते आवे गुरसिक दा होर कोई अर्थ नहीं हुंदा ओ वक्रे वक्रे अर्थ ने आपने मत दे नाली कीते जाने ने विदवाना ने की तेने पर एक अर्थ गुरसिक दा एवी है जिन्नों देख के गुरु चेते आवे गुरसिक जिन्नों देख के गुरु चेते आवे ते मनमुख दा अर्थ है जो मन दे पिछे चलन वाला एक दे एक अर्दे दूसरा, जिनुदेखके बस मनदिया वाशनामा बदन मनद विच इच्चामा पैदा होन, मनमुख जिनुदेखके गुरु चेते आवे गुरु जियाद आवे गुर सिक खोद एक चलदा फिर्दा गुरु का रहे गुर्सिक ओदे हिर्दे डे विच गुरू दा निवास गुरू कर दे विच की हुंदा है गुरू दे शब्द दी गल हुंदी ये तान गुरू करंस है महराजी दा परकाश है फिर लंगर है दया दी गल है बंडन दी गल है लंगर दे विच संगत दे विच शब्द बंडिया जान दै लंगर दे विच परशादा गुर सिख दे विच दया भी हुंदी है शब्द भी हुंदा है ओदे हिर्दे दे विच गुरू दा परकाश भी हुंदा तो एदा कहले ये गुरू दा सिक तुर्दा फिर्दा गुरू का ले संत ग्यानी गुर्बचन सिंग जी खाल सा पिंडरावाले ओ जदों तुर फिर के परचार करदे सन नाल उना दे सिंग हुंदे सन जथा चलदा फिर्दा से उन्हानु तुर्दी फिर्दी जुनी वरष्टी क्या जान्दा से संत ग्यानी गुर्बचन सिंग जी खाल सा उन्हानु समेंदे लोग तुर्दी फिर्दी जुनी वरष्टी कहन्दे सा एते तुर्दे फिर्दे विद्वान ने एक ते ओ जोने वरष्टी जेड़ी बनाई गई एक जगात पर ए ऐसा विद्याला है जेड़ा तुर फिर के परचार करदा तुर फिर के विद्यानों बंड़दा है तो गुरू दा सिख ओ है जेड़ा तुर्दियां फिर्दियां जिन्हों देख के गुरू चेते यहूंदा पर ए सारा कुछ हुंदा है गुरू दे गिर्पा नाग, गुरू दे श्यवद दे खमाई नाग, अज दे इना शब्दान दे विच्तान गुरू अमरदास दी बियान कर देने वाहे गुरु दे विच कोई अंत्रा ने तो वाहे गुरु मंतर दे बराबर दुनिया दा कोई मंतर ने कोई शब्द ने और जेडा इस शब्द दा अब्यास करदा ओ दे वर्गा वी फिर दूसरा कोई ने गुरु दे सिख वर्गा दूसरा कोई ने पगत दे वर्गा दूसरा कोई ने चाहे दुनिया दे विच पंडत सूर बेर बार्शा ने पर पगत रविदास जी कहन देने पंडत सूर शतरपत राजा पगत बराबर और ना कोई पगत दे बराबर कोई सूर मा ने कोई पंडत कोई कुछ भी ने सारे थले रह जान देने उना दी अपनी अपनी गलबात है पर पगत ते एदा कहले ये चंदरमा वरगा बाकी दे सारे ते तारियां दे वरगे तो तारे चाहे वड़े होन पर दिखाई शोटे शोटे देने चमकन दे विच बिलकुल शोटे तो चंदरमा दी अपनी गलबात ह में चमकदा, ताह थे बहुत शोटे रह जांदें, तो पागत थे छन्दरमा वर्गा हुंद, आखकी दे लोग थे ताहर्यां वर्गे, कुछ थे ताहर्या वर्गे भी नहीं हुंद, तो तेस जेवड मैं वर ना कोई, पागत दे ए वाहू वाहू मंतर ए परमातमा दा नाम ए अगम है ए ऐसा है जित्थों तक मनुखदे मनदी भी पहुंच नहीं अथा हूँ ए बड़ा गहरा ए बड़ा डूंगा है वाहू वाहू सच्चा सोई ए वाहू वाहू मंतर उस वाहि गुरू दा नाम है और उ आप इस दे विच रम्या हूया वस्या हूया है वाहू वाहू वे परवाहू है ओ वाहि गुरू ऐसा है कि ओ वे परवा है उनों किसे तरांदी कोई परवा नहीं ए फारसी दी शैली है जे कर शब्द एक हुवे उदे नाल दो चीजानों ब्यान किता जन्दा पूरा शब्द वैसे हैगा है प परवा, परवा ना मतलब है फिकर, चिंता करने, पर नाल भे लग जयंदा है जाँ बे लगदा है, बब दे लांज जा भावे दे नाल, ए नाल ला दिता जावे ते नेक्टिव बन जिन दा है, जे में इंगलिश दे को जबत ने, उनना नू पॉजटिव ते फिर नेक्टिव बना दिता जानदा इस तरह दे नाल शब्द ते है positive परवा पर नाल बे लगदा है तो negative बन जानदा है बे परवा जिन्नों कोई परवा ने जिन्नों कोई चिंता ने जे एदे नाल बाला दिता जावे जां वाला दिता जावे कन्ना लाके बापरवा जां वापरवा उदा मतल बहार एपर्वाद समेत है जमै अजवी हिंदउस्तान दी अदालत दे विच आशब्द वरते जान देने इसनो बा एज्यत बरी किता जनदा तो बा एज्ज्यत दा मतलब है ऐज्ज्यत दे सारे जान दे सनमान सतकार एज्ड बा एज्ज्च बरी करना इननों पूरे सनमान दे नाल पूरी इज्जत दे नाल एस मकदमे दे विच्चों एस केस दे विच्चों बरी किता जानदा तो बा लग जावे किसे वी शब्द दे नाल फारसी दा होवे बा इज्जत, बा कमाल बड़े कमाल दे गाल तो ओ सही बन जानदा इज्जत दे समय जां कमाल दे समय जे बे लग जावे बे इज्जत तो बे इज्जत दा मतलब होया कोई इज्जत नहीं इसनों बड़ा बे इज्जत कीता गया है तो बे इज्जत दा मतलब जी दी कोई इज्जत नहीं रहे गए फिर इस तरह दे शव्द गुर्बानी दे विच बहुत सारे ने इतना समाने कि दुरे फिर तो बे परवादा मतलब जिननों कोई परवाने ओ वाहे गुरु ऐसा है उननों कोई परवाने फिकर नहीं है और जेडा ओदे चरना नार जुड़िया फिकर उसनों में कोई नहीं रह जान दी वाहू वाहू करे सो हुए ओ वाहि गुरू ऐसा है ओ वे परवा है किसे ले फिकर नहीं करदा और जो ओ चौंदा है ओ ही ओ करदा है उनों कोई रोकन वाला टोकन वाला नहीं वाहू वाहू अमरत नाम है गुर्मक पावै कोई वाहि गुरू वाहि गुरू जेड़ा नाम है परमातमादा ए अमरत मैं है ए एक अमरत है ते अमरत दा मतलब है जेड़ा मुर्देनु जीवन दिन दा मरेत आ मरेत जो मुर्देनु जीवन दे दे वे जिड़ा मुर्देनों वी जिंदा कर देवे तो वाहि गुरु मंतर अमर्त है ए अमर्त में नाम है पर प्राप्त उसनों हुंदा है जिड़े ते गुरु दे किरपा हुई गुर्मुख पावे कौई गुरु दौरा मिलता है वाहो वाहो कर्मी पाई है आप दया कर दे ए वाहि गुरु वाहि गुरु दा जो अमरतमे मंतर है नाम है ए किसे नो किर्पा दे नाल ही मिलदा है आप दया कर दे वड़े पागां दे नाल मिलदा है और परमातमा दे किर्पा दे नाल गुरु दे किर्पा दे नाल मिलदा है जिसनो ओ देंदा है उससे न नाल नहीं मिलदा ओधी रहमत दे नाल मिलदा नानक वाहू वाहू गुर्मक पाये अन दिन नाम लाए जो मनुख गुरु दे दवारा गुरु दे किर्पा दे नाल इस मंतर नू प्राप्त कर लें देने वाहू वाहू नू अन दिन नाम लाए फिर उनू चाहिदा है कि ओहु तर देनाल जुड महला तीजा बिन सत्कुर सेवे सांथ ना आवय दूचे ना ही जाए पहले शब्द दे विच्दास ने पहला मी बेंती कीति ये कुछ इस्तरा दिया रूहा ने कुछ इस्तरा दे स्रीर ने परमात्मा वरके लग देने पर कुछ इस्तरा दे विने जो शतान वर परीतन वर गतेके टेने तो उन्न दो जिकर सत्कुू कर देने बिन सत्कुर सेवे सांत आँ जिन्न दे कोल गुरू दा शब्द नहीं गुरू दित्ता हुया नाम मंतर नहीं उन्न दे हिर्दे दे विच्छ goofy शांती नहीं हु सकती उन्ना दे हिर दे विच टका नए। उन्ह दे हिर्दे डे विच विकारांदा वसा है। और गुरू दी सेवा तूं बगेर इन शांती मिल दी नहीं। दूजी नाहे जाए। गुरू तों बगेर दूसरी कोई जगा नहीं। जिथों शांती। जितों सुख प्राप्त हो सके जे बहुत तेरा लोची है विन कर्मे ना पाया जाए चाहे मनोख कोई कितना इच्छा करे कितनी मंग रखे पर गुरू दी किर्पा दे बगैर ना शांती मिल दी ना सुख दे ना गुरू दा मंतर मिलदा है जिनना अंतर लोब विकार है दूज पाय खुआए चिना दे हिर्दे दे विच लोब है विकार पावना विशे विकारां दा वस्ता है ओ दूसरे दे प्यार दे विच लगे हुई माया मोदे विच लगे हुई खजल खुवार हो रहने जमन मर्न ना चुक कई हो मैं विच्चों जाए उनना दा जमना उनना दा म नगते है ने मुट्गा का भी कोई हो जिनना सब्सक्राइग और झिनना सब्सक्रात कौब का जिनना ना पिन्सक्राइग भणी भंग भंग का हुए जच्क अनगोन पर वहत खातू है गुरू दे शब्द नाल गुर्बानी दे नाल चितनू जोड़े आए सत्गुरु केंदेने उना दे विचों खाली कोई नए गुरु सारिया दिया चूलिया परदा है तिन जमकी तलब ना हुवई ना ओए दुख सहा है ऐसे मनुक जो गुरु दे शब्द नाल चितनू जोड़े ने उनानू जमदी आवाज भी सुननी नहीं पहिंदे पाब उना दे उपर मौत दा भी असर नहीं हुंदा ना ओए दुख सहा है ओफिर जन्म मरंदा विशे विकारां दे विच खजल खुवार हून वाला जेडा दुख है इसनू मी चल दे नहीं इसनू मी सहार दे नहीं बच जन्देने नानक गुर्मक उबरे सच्चे सब्द समाहे गुरु दे किर्पा दे दुवारा नानक गुर्मक उबरे जो गुर्मक होई ने किर्पा दे पातर बने ने ओ एस विशे विकारां दे संसार समंदर तो उबर गैने बच गैने सच्चे सब्द समा है और गुरू दे शब्द दे दुवारा ओ सच्चे परमात्मा दे विच समा गैने ओ दे विच लेन हो गैने पौडी टाडी तिसनु आखी है जे खसमें तरे पियार टाडी दा मतलब है जो जस करनवाला वडियाई करनवाला राजे महराजियां दे महलां दे विच टाडी लोग उनना दे सुछले गौंदे सान तो गुरू कर दे विच भी टाड़ी ने जो गुरू दे गुरू दे सिखा दिया वारां गौंदे ने सुहले गौंदे ने सत गुरू कहन दे ने टाड़ी तिसनू आखी है जे खसमें तरे प्यार टाड़ी उसनु आखीदा है जो अपने खसम दे नाल अपने मालक ने नाल प्यार करदा दर खड़ा सेवा करे गुर सब्दी विचार जो गुरू दे शब्द दी विचार करदा है जो गुरू दे दर ते खड़ के गुरू दी सेवा करदा है टाड़ी दार कर पाई से साच रखे उर तार टाड़ी नो गुरू दा दार गुरू दे कर दी प्राप्ति हुन दी है पर ओस टाड़ी नो जो हिर्दे दे विच साच नो तार के रख दा जो हिर्दे दे विच साच नो टकौन दा है ताड़ी का महल अगला हरके नाय प्यार जिस ताड़ी दा जिस गुरू दा जस गौन वाले गुर सिक दा हरी दे नाल वाहि गुरू दे नाल प्यार है सत्गुरू केंदे ने ओदा मर्तबा ओदा ओदा बाउदा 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 उच्चा है ओदा बाउत सतकारी दोना जहानने विच बड़ी पदवी बला है ओ टाड़ी की सेवा चाकरी हार after निस्टार टाड़ी दी सेवा टाड़ी दी चाकरी बस एही है कि ओ ँव हरी दा जब करे ओपने गुरु दी अपने मालक वाहे गुरु दी बड़ीाई करे सिफ्टों सला करे गुर्षिखां दा इतिहास गुर्षिखां दे जीवनानों संगत दे सामने पेश करे रखे वड़ियाई करे गुरू दे बस एही कुछ करदें हुएं उस दा निस्तारा है हार जप हार निस्तार जो हरी दा जप करदा हरी उस दा बेड़ा बनने लौंदा न इस्तारा करदा ये परमात्मा वाहि गुरु दे नाम दे वड़े आईए सत्गुरु महराज में रामत करन समय अनुसार इतनी सिवा परवान विचारां कर देया हुई यां ब्यंत कुलां दी खिमा बक्षनी जी ताड़ी का महल अगला हर कैनाए प्यार ताड़ी की सेवा चाकरे हर जप हर निस्तार वाहि गुरु जी का खलसा वाहि गुरु जी की पत्र